हेलो फ्रेंज एक बार फिल से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में जिसके नाम है एजी टेक्निक तो फ्रेंज जैसे कि आप इसके इन पर देख रहे हैं यह एक आटो लॉक बॉक्स है और आज मैं इसी बॉक्स की डाइकट मनाना आपको अड़ोब इलिश्टेटर पर सबसे पहले इस बॉक्स को मैं फोल खर्लक कर के आपको दिखा देता हूं कि यह लोने का बाद कईसा दिखता है तो और इस बाक्स को जब customer को deliver किया जाता है तो वो कुछ इस तरह से किया जाता है ज्याता कि अभी आप देख रहे हैं screen पर ये इस तरह से ये पर फोल्ड होता है ये इस तरह से फोल्ड करके customer को दिया जाता है जब वो customer open करता है तो automatic ये नीचे से लाउख हो जाता है और उपर से customer जो भी समारिस के अंदर रखना है रख करके उपर से वो अपने से बन कर लेता है तो इसी लिए इस box को बोलते हैं auto lock box तो आए चलते हैं अपने adobe illustrator पर और आपको इस box की डायकर्ट बनाना सिखाते हैं तो फिर्स अभी मैं अपने adobe illustrator पर आ चुका हूँ और सबसे पहले मैं अपने artboard को थोड़ा बढ़ा कर लेता हूँ तो मैंने shift ओ प्रेस किया और यहां से मैं और यहां से मैं अल्टक्रेस करकर इसको दोनों तद से बढ़ा कर लेता हूं और उपर निचे से भी इसको बढ़ा कर लेता हूं तो तो सब सब पहले एक rectangle लेंगे और यहां पो उसको किलिक करेंगे और size हमारे box का है 22 by i.92 और इसको हम color यहां से इसको पहले इदर लगा लेते हैं color इसको दे रहेते हैं red और stroke इसका दे रहेते हैं two point जिससे आपको साफ साफ डिखाई दे और इसको थोड़ा और बढ़ा करते हैं shift हो और यहां से इसको increase कर लेते हूँ तो यह हो गया अभी इसका जो side वाला part है वो रहेगा 10 cm गा तो मैंने इसको copy किया और यहां पर reference point रखा left में और इसको कर दिया 10 तो यह हो गया 10 अभी इसको same copy करना है तो इसको इस तरह से हम copy कर लेंगे और यहां पर हमें इस box को paste करने के लिए एक blue lab लगाना होगा तो इसको यहां पर लगा लेते हैं और इसे हम दे रहते हैं 1.8 cm और इसको दोनों तब से थोड़ा थोड़ा जुका लेते हैं तो मैंने यहां पर enter किया और यहां पर one paste किया चल्वाई करके देख लेते हैं तो यह अभी साही नहीं है तो अम इसको यहां से मिला लेते हैं तो अभी मैंने 1.8 किया है अगर मसीन से पेस्ट करना हो तो और आप इसको और बढ़ा भी कर सकते हैं जैसे 1.8 है तो इसको फूब भी कर सकते हैं और यहां से इसको सेलेक्ट करेंगे इंटर माने सो तो यह हमारा पेस्ट होने के लिए गुलू लैप बन गया है अभी हमें क्या करना है अभी हमें इसका उपर वाला पार्ट बनाना है तो उपर वाला पार्ट यहां से फ्लैप लगाना है बन करने के लिए तो उसके लिए आप हमेशा साइड वाला पार्ट पॉपि केजिए और उसको इस तरह से रोटेट कर लिजी और उसको यहां से मिला देजिएंगे और इस पार्ट को यहांसे बाद इसको पूरह में तरह करते हैं अब मने इस था बड़ा लिया है और यहां से थोड़ा कम कर सकते हैं और इसको तोड़ा उपर कर लेते हैं और यह पार्ट हमेशा इस पार्ट से वन मिल्ली कम होता है तो हम यहां पर आएंगे प्रोपरेटिस पर और यहां पर देश्क पोईंट डाउन इसको 9.9 और अभी एक फ्लैप और लगाएंगे इस बॉक्स को बंद करने के लिए लॉक करने के लिए तो यहां पर मैंने इसको सेम कपी कर लिए और यहां पर इसको दे देते हैं 2 संटीमिटर और यहां फिर 2.5 भी दे सकते हैं यहां पर 2.5 कर लेते हैं और यहां पर हमें इसको देना है कर्व तो हम यहां पर 5 mm या पी 1 cm का मिया पर कर्व दे सकते हैं यह मैंने यहां पर 1 cm का कर्व दे दिया है और आप अपने इस आप से कम जादा भी कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली वाकिन और इसको अभी हम यहां से करेंगे x क्ठ क्रेंगे और यहां पर दो कट लगाने एक यह पर और यह बहुNat जरूरी होता है बाक्स को लॉक टरने क के लिए तो यहां पर आयांगे और इसको वन सेंट्रीमiej दे रहेते हैं और इससे एक कॉपी Aot लेते हैं कपनो ची सी चापनोड ले और इस यहां से ढाक रएट को करना होगा माइनस तू और इस पार्ट को हमें एक मिल्ली अंदर करना होगा माइनस पॉइंट वन होगे अभी यहाँ पर हमें एक कट आउल लगाना है तो मैंने यह ले लिया है लाइन टूल और यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ इसको मैं दे देता हूरी अमिल भी फॉइन वोड़िए और सेम अब दूसरे ब़िजर अब भी कॉप्य कर लेते हम और इसको यहां से ला ले यह और इस पार्ट को इसके दिखतां है इस पर बरवर क्लिक करके यह रहाँ एह इसके सेंटर में हो गया है तो इस तरह से यह उलब पार्ट हमारा बन करके रेडिय हो गया है और आप चाहे तो इस पार्ट को कम यह ज्यादा भी कर सकते हैं जैसे अभी यह वान है तो हम इसको 1.2 कर लेते हैं 0.2 और यहां से भी select enter minus 0.2 यह हो गया तो अभी यह 1.2 है तो यहां पर जो हम lock करने के लिए दो flap लगाते हैं एक सेड में एक सेड में उसको हमेशा इससे एक मिल्ली कम लगते हैं या फिर आप बराबर भी रख सकते हैं लेकिन अगर एक मिल्ली कम लखेंगे तो बहुत अच्छे से वो lock हो जाएगा जैसे कि यह है 1.2 तो यहां पर हम लखेंगे 1.1 तो एक copy इसको हम ले यहां पर हम 7 cm दे देगे देंगे तो इहां पर हम 27 cm इसको दे दिया है और यहांं से थोड़ा सा अंदर करेंगे मैंने प्रेस किया प्लस और यहां पर मैं एक enter लगाता हूं और इसको select करता हूं इंटरेक्ट रता हूँ .5 और 0 यह इस तरह से गया हो गया है अभी हमें यहाँ पर इसको लॉकर ने के लिए यहाँ पर एक बनाना होगा तो इसको मैं कॉबी करता हूँ और यहाँ पर रखता हूँ और इसको 1.2 है तो इसको 1.1 कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर लगाता हूँ और इसे के बिल्कुल सिधान से एक हमें anchor point लगाना होगा मैंने प्रस किया plus और यहाँ पर मैं यह रेखें बिल्कुल सिधान से एक anchor point लगा लिया और एक anchor point हमें और लगाना है इसके ओपर यहाँ पर एक और लगा लेक हैं और इसको यहां से डिलेट कर देदें अभी इसको भी अपने जाऄ चाब अड्रस का सकते हैं यो सको माइनेस पॉइंश पॉंट फइफ इनके और इसको और थोड़ा अंदर करेंगे इस तरह से और इसको ठोड़ा सा नीचे मैंनिक टरुज कर लिया और यह भी हमेंसा वन मिलिया अंदर होता है तो हम इसको भी यहां से क्यादर 171 ऌ यह जर्णार प्र 창ग गए और यह वson मिलिये अंदर होता है तो इसको भीbar इसे हम यहां से minus point one करेंगे minus point one, यह लेंगे तो यह हो गया है, पर्फेक्το उपर का भाग हमारा बन करके ready हो गया है अभी यहां पर हम एक circle लगाएंगे कि box यहां को आखाने से open कर सकें तो L लेंगे जिसका shortcut है L और हमें लेना है round circle tool जिसका shortcut है L, यहाँ पर मैंने प्रेस किया, इंटर किया, और यहाँ पर 2 cm के लगाते हैं, यह देखिए, फिर इसको center में रखेंगे, और इसको यहाँ से, इसके center में रखेंगे, इसको हम थोड़ा और बड़ा भी कर सकते हैं, जैसे अभी 2 cm है, तो हम इसको 3 भी कर सकते हैं, और यहाँ पर lock open करके 3 भी कर सकते हैं, और उसके बाद दोनों को select करके, यहाँ से हम इसको कर देते हैं, cut यह रखें, तो इससे यह होता है कि box को open करने भी आसानी होती है, यहाँ से हम अपना अंगोठा रगा करके इसको open कर सकते हैं, तो यह हो गए, अभी हमें नीचे का ज copy, rotate, rotate, और इसको हम यहाँ से मिलाते हैं, और इसको यहाँ से मिला रखते हैं, अभी इस पार्ट को हमें करना है half, तो यहाँ पर हम आएंगे, enter point उपर रखते हैं, sorry, reference point उपर रखते हैं, और यहाँ से, divided by 2, यह हो गया है इसका half, अभी हमें log बनाने के लिए, इसको एक copy और करना है, और इसको दे देंगे 2 cm, यहाँ पर मैंने 2 cm का log रखते हैं, और इसको अभी हमें half करना है, तो यहाँ पर reference point रखेंगे, left में और यहाँ से, divided by 2, यह हो यहाँ बना रखते हैं, और इसको जो करना है, इस पार्ट का half होना चाहिए, यह वना पारट हमें सब्सक्राइब, इस पार्ट का half होना चाहिए, तो यह 10, तो यह होना चाहिए 5, तो enter point रखते हैंगे, right, और इसको हम यहाँ से कर देंगे 5, यह हो गया, अभी यह हो गया हम इसके बाद यहां पर यह है 2 तो यहां पर हमें 1 cm पर एक anchor point लगाना है तो मैंने plus press किया और यहां पर यह 1 cm पर एक anchor point लगा लिया है और इसको हमें 1.5 cm अंदर करना है इसको हमें थोड़ा सा curve कर लेना है यह देखिए 5 mm का यहां से हम curve इसको दे लिया है और इस पार्ट को हमें यहां से करना है 2 cm अंदर तो इंटर जीरो यही पर हमें लगाना है 2 0 और यहां से ok कर दिना है तो यह 2 cm अंदर हो गया है और उसके बाद अभी हमें क्या करना है दोनों को करना है select और यहां से हमें इसको unite कर दिना है यह हो गया और यहां पर हमें एक v-shape में यहां पर हमें बनाना है तो हम यहां पर एक point डिटा लगाएंगे एक point यहां पर और इसको हम 5 mm अंदर करेंगे 0-0.5 यह हो गया और यहां से हम एक line टूल लेते हुं 45 डेग्री पर यहां से मिलाते हैं और यहां तक इसको लगाना है यह देखी यह देखी अभी इस जो मैने भी बनाया है इसको हमें यहां से मिला देना यह यह पर्फेक्ट हो गया और इस पार्ट को one मिली हमें अंदर करना है intr .10 जिरो यह हो गया और अभी हमें इस पाट को यहां से यहां पर गिए यह एंकर पॉइंट है रिपर करना है तो म भिएंट फृइंट बिलेट करना है और यह एंकर पॉइंट दिलेट कर दिया और इस पाट को हमें 5 मिलि अंदर करना है इंटर.50 जीरो यह इस था वर सै तो यह पाठ हमारा बन करकर प्रेटी हो चुका है। हुद इसको दोड़ा रबन नीचे कर लेते हैं यह देखी है तो यह हमारा एक द्ड़न पर्फेक्ट बन करकर EU हो चुका है और यह फोल्ड वाली लाइन है तो इसको हम कर लेंगे और इसका आधा रखना है क्योंकि यह 10 है तो इसको हमें कर देना है 5 यहाँ पर हमाएंगे और इसको करेंगे 5 उसके बाद यहाँ से हमेशा इसका आधा हमें अंदर करना होता है यह 10 है तो यहाँ से हमें इसको 5 cm अंदर करना होगा तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे इंटर क और नैचे 0 तो यह 5 cm अंदर हो गया है और यहां से हमें 1.5 cm अंदर करना है तो इंतर 1.5 1.50 तो यह हो गया और अभी इस box को चेक करने के लिए हमें क्या करना है कि हमें इसको rotate करके मिला कर देखना है कि यह यह वली जो line है यहां से मिल रही है या नहीं अगर यह line यहां से मिल रही है तो समझ लेजिए आपका box perfect है तो इसको select करेंगे और rotate tool लेंगे यहां पर click करेंगे और इसको यहां से rotate करेंगे यह गिल्कुल perfect है यह देखें यह, failing यहां से मिल रही है तो इसका मतलब यह box में कोई भी कमी नहीं है बिल्कुल 100% प्रफेक्ट ये box बन गया है यह देखिए और इस पार्ट को हमें ऐसे मिला रेना है तो यह बॉक्स हमारा बिल्कुल पर्फेक्ट 100% बन गया है अभी हमें क्या करना है अभी हमें सारी सेप्रेट करना है फोल्डिंग वाली लाइन तो यहां समाते हैं इसको सेलेक्ट करते हैं पूरा कंट्रोल एक्स करते हैं और कंट्रोल एक करते हैं डबल लाइन है तो एक लाइन डिलेट कर लेते हैं यहां पर सिंगल ही है और इसको सब को सेलेक्ट करते हैं और आईडॉपर टूल से यहां से फिक्ट कर लेते हैं कलर तो यह फोल्डिंग वाला कलर हो गया उसे तरह से इसको तो भी हम यहा से control X करेंगे, select कर लेते हैं, दोनों एक साथ control X करते हैं सब करते हैं, select एक साथ, IDOPER टूल लेते हैं, यहा से color filter लेते हैं, और यह भचा है, इसको भी control X करते हैं, control F करते हैं, double line यहा से भी delete, IDOPER tool और यहां पर यह देखífic लगा लिए, इसे की वह बहुत अच्छे से गलूद मे एक्जाब हो जाता आ है और बहुत अच्छे से पेस्ट हो होगत तो यहां पर हम कट लगाएंगे श्लाइव हम कॉपी करते हैं यह देखे और सपू सोटा कर लेते हैं यह को फोड़ फोड़ी दूर पर इस तरह से लगा लगा लेते हैं, जिससे कि जो वह हमारा गुलू है, बहुत अच्छी से इसके अंदरaltrob हो जाएगा, तो यहां चेकरते, और और इसको भी हम दूसता color की देएंगे, तो यहांते हम इसको यह color सके नहीं, bro, तो यह हो गए हमारा गुलू वाला पार्ट इसको थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं और इसी तरह से यहां पर भी पेश्ट होना है तो यहां पर भी किसी भी तरीके से आप यहां पर लाइन टूल लेकर यहां पर आप लगा सकते हैं इस तरह से यह एक दो तीन इस तरह से यहां पर भी आप लगा सकते हैं गुलू के लिए क्योंकि यहां पर भी गुलू लगता है तो यहां पर हम इससे लगा सकते हैं जिससे की यह बास बहुत ही मसभूOTि से ढ़ीज़ेंगी तो यहां पर हम लगा लेगी यह इस तरह से तो यहां पर हमने कट लगा लिया है और यह box जब paste होगा तो इसमें बहुत ज़्यादा मस्भूति आ जाएगी तो फ्रेंस उम्मेट करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि auto lock box किस तरह से बनाते हैं और इसी तरह से आप किसी भी size का box बना सकते हैं और आपको वीडियो तो अच्छी लगी होगी और काफी informative लगी होगी तो इस वीडियो को please like कर देजिए और अपने दोस्तों के साथ share भी कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए उसके साथ ही bell icon भी प्रेस कर जिर जिए क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसक प्युक्त वादो अजाने से पोगता उल्ग कर दोस्तों क्या सर्चाए जेंस्ट भी एग्याओके से उस्तों जेग्यों होगी होगी है मुष्ए भी जविए जिका मिए सावगी होगी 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 है